आज हम आपको Edit Menu के सभी Options के बारे में जानकारी देने वाले हैं पिछली वीडियो में हमने इसी तरीके से आपको File Menu के सभी Options के बारे में आपको बताया था साथी साथ आज हम आपको ऐसे दो या तीन टिप्स बताने वाले हैं इसकी मदद से आप अपने Heavy काम को बहुत ही Easy कर सकते हैं Coral Draw के अंदर दोस्तों अगर आप Coral Draw सीखने में Interested हैं और Coral Draw के सभी Options के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल के प्लैलिस में जाकर के आप हमारे Coral Draw के सभी Options के बारे में यहाँ पर सीख सकते हैं और Coral Draw के बहुत सारे Tips और Tricks आपको यहाँ पर मिल जाएंगे जिसकी मदद से आप एक अच्छे Graphic Designer बन सकते हैं तो चलिए Edit Menu के सभी Options के बारे में एक-एक करके समझते हैं दोस्तोजों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने Coral Draw यहाँ पर Open किया हुआ है और जैसे हम यहाँ पर Edit Menu पर क्लेक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Edit Menu के उपर के सभी options यहाँ पर hide हैं दोस्तों यह options तभी काम करेंगे जब हम यहाँ पर कोई object create कर लेते हैं जैसे मान दीजे हम यहाँ पर कोई object यहाँ पर create कर लेते हैं और उसके बाद हमने इसके अंदर एक color fill कर लिया दोस्तों इतना करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे हम यहाँ पर edit menu पर जाएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहला option यहाँ पर आपको दिखाई देता है under fill का under fill का मतलब यह होता है कि जैसे हमने यहाँ पर पहले object को create किया देन उसके बाद हमने इसके अंदर color को fill किया अब यहाँ पर यहाँ बता रहा है under fill under fill का मतलब जो हमने अभी color यहाँ पर fill किया है हम उससे back जाना चाहते हैं यानि इसे हटाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर control Z का इस्तेमाल कर सकते हैं यानि एक step पीछे जाने के रिए आप यहाँ पर under का इस्तेमाल कर सकते हैं तो जैसे हम यहाँ पर under वाले option पर click करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा color यहाँ से हट चुका है इसी तरीके से edit वाले option पर हम दुबारा से अगर जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर से आपको एक option मिलता है under create का यानि हमने जो object अभी create किया था इसको भी हम यहाँ से हटाना चाहते हैं यानि एक step और पीछे जाना चाहते हैं तो वापस से आप यहाँ पर under create वाले option पर click कर सकते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा object यहाँ से हट चुका है इसके बद वापस से इसी option पर हम वापस से click करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको उसी step को repeat करने का option मिल जाता है यानि reado का यहाँ पर आप देख सकते हैं रीडो फिल का भी option आपको यहाँ पर मिलता है, तो जैसे हम रीडो फिल पर क्लिक करेंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमारा जो object था, उसके अंदर हमने जो color fill किया था, वो हमें यहाँ पर वापस से मिल जाता है, तो दोस्तो इस तरीके से, अगर आपने कोई design बनाया हुआ है, जिसमें आप गलती कर देते हैं, किसी भी चीज़ को ले करके, तो आप यहाँ पर control Z की मदद से पीछे जा सकते हैं, और अगर आपने गलती से किसी object को delete कर दिया है, तो आप यहाँ पर वापस से, बीच वाले point पर आकरके, एक बार हम double click कर देते हैं, या single click कर देते हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस पर आकरके हम एक बार click करेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरीके का आपको सामने arrows दिखाई देगा, और यह dot आपको बीच में center point पर दिखाई देगा, इस वाले dot को उठा करके, हम यहाँ पर नीचे की तरफ रख लेते हैं, और उसके बाद यहाँ पर आकरके, हम एक बार इसे इस तरीके से drag करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको mouse का जो click है वो छोड़ना नहीं है, left click आपको नहीं छोड़ना, सबसे पहले आपको right click कर देना है, उसके बाद आपको अपना left click यहाँ पर छोड़ना होगा, तो इतना करने के बाद, अब जैसे मैं आप पर edit वाले option पर जाएंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पर highlight हो करके दिखाई दे रहा है, repeat duplicate, यानि आप इस object का duplicate करना चाहते हैं, और भी तो यहाँ पर इस वाले option पर आप click कर सकते हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यह step को आगे forward करता चला जा रहा है, यानि किसी एक ही काम को बार-बार repeat करता चला जा रहा है, अगर आप अपने keyboard से control R का यहाँ पर इस्तमाल करेंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप अपने काम को इसी तरीके से repeat and repeat यूज़ कर सकते हैं, तो आपको बार-बार वहाँ पर जाने की जुरूरत नहीं है, आप अपने keyboard से control R दबा करके, अपने object को यहाँ पर repeat करा सकते हैं, तो इस तरीके से आप इस option का यहाँ पर इस्तमाल कर सकते हैं, इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर जो next option दिखाई देता है, वो मिलता है bring into focus का, दोस्तो हम यह चाहते हैं कि हमारा यह जो object है, सिर्फ यह focus में आए, बाकि सारे के सारे object हमारे जो है, वो focus में हमें दिखाई ना दे, यानि highlight हो करके दिखाई ना दे, तो इस case में आप इस option पर click कर सकते हैं, जैसे हम इस पर click करेंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमारा केवल वही object, यानि वही layer हमें यहाँ पर focus में दिखाई दे रही है, और बाकि सारे के सारे objects यहाँ पर hide हो चुके हैं, आपको वापस से इसे back करना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको layers का option दिखाई देता है, आपको इस पर click कर देना है, जैसे हैं आप इस पर click करेंगे, तो आपके सभी objects यहाँ पर highlight हो जाएंगे, दोस्तो इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर next option एक और दिखाई देता है, exit focus mode का, दोस्तो अगर आप यहाँ से चाहिए, तो अपने focus mode को भी बंद कर सकते हैं, जैसे मालीज, हम यहाँ से वापस से इसको focus में कर लेते हैं, और edit में जाने के बाद, यहाँ पर आप exit वाले option का इस्तमाल करके, या फिर shift के साथ skip की दबा करके, भी आप अपने focus mode को यहाँ पर हटा सकते हैं, इसके बाद हमारा next option है, वो है यहाँ पर cut का, दोस्तो cut का मतलब होता है, किसी भी object को या किसी भी चीज़ को एक जगा से उठा करके, दूसरी जगा place करना, जैसे माली जै हम इस object को यहाँ से cut करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको edit पर आना है, और यहाँ पर आपको option मिल जाता है cut का, इस वाले option पर जैसे आप यहाँ पर click करेंगे, तो आप देख सकते हैं, आपका वो object यहाँ से हट चुका है, इसके अलावा आप अपने object को अगर किसी दूसरे page पर ले जाना चाहते हैं, तो माली जै हम यहाँ पर एक new page insert कर लिया है, और insert करने के बाद हम वापस से edit वाले option पर आएंगे, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको paste का option highlight हो करके दिख जाएगा, आपको इस वाले option पर जाकर करके click कर देना है, तो इस option पर click करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपका object वहाँ से हट करके यहाँ पर place हो चुका है, सेम इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको जो दूसरा option यहाँ पर मिलता है, वो मिलता है copy का, दोस्तो copy और cut में difference होता है, cut का मतलब यह होता है कि आपके object को उठा करके वहाँ से, जब भी आप cut का इस्तमाल करते हैं, या फिर आप copy का इस्तमाल करते हैं, तो यहाँ पर आपको paste का इस्तमाल करना होगा, तभी आपका object यहाँ पर दिखाई आपको देखा, जैसे हम यहाँ पर paste वाले option पर ट्लेक करेंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, property form किसले use किया जाता है, इसके बारे में भी हम जाल लेते हैं, हम यहाँ पर एक नया page वापस insert कर लेते हैं, और यहाँ पर हम एक text को type कर लेते हैं, जैसे हम type करते हैं, यहाँ पर Excel Info Tag, दोस्तो Excel Info Tag हमने यहाँ पर लिख दिया है, और इसके लावा हम यहाँ पर इसकी outline को थोड़ा सा मूटा करना चाते हैं, तो उसके लिए हम यहाँ पर F12 का इस्तमाल करेंगे, F12 का इस्तमाल करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, outline pen के नाम से आपको यहाँ पर एक dialogue box दिखाई दे जाएगा, और यहाँ से आप अपनी width को यहाँ पर बढ़ा सकते हैं, जैसे हम यहाँ से ले लेते हैं 0.5 mm, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, width हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है, इसके लावा अगर आप यहाँ से चाहें, तो इसके style को भी आप change कर सकते हैं, तो इस तरीके से हम आप इसके style को चेंज कर लिया है, और चेंज करने के बाद हम यहाँ से इसे ok वाली button पर click कर देते हैं, अब इसकी जो outline का color है, वो हम यहाँ पर बदलने वाले हैं, दोस्तो इस outline का color हम यहाँ से right click करके, यहाँ से red कर लेते हैं, या फिर अगर कोई और color आपको पसंद आता है, तो वो color हम यहाँ पर फिल कर देते हैं, दोस्तो इतना करने के बाद हमने माल लीजे, अपना एक effect यहाँ पर तयार कर लिया है, और इसके बाद यहाँ पर हम एक simple font लिख देते हैं, तो इसके लिए आपको इतना सब कुछ करने की जुरत नहीं पड़ेगी, तो दोस्तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने उस text को select करना होगा, जिस text पर आप formatting करना चाहते हैं, उसको select करने के बाद आपको जाना है edit menu पर, और edit menu में आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको एक option मिल जाता है, copy property from का, इस वाले option पर आपको click कर देना है, दोस्तों इस वाले option पर click करते ही, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर 4 options दिखाई देते हैं, जिसमें सबसे पहला option आपको मिलता है, outline pen का, इस पर अगर आप tick कर देंगे, तो इस text में जो भी outline का हमने size लिया हुआ है, यह उसको यहाँ पर copy कर लेगा, इसके लावब आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको मिलता है outline color का, अगर आप इस पर click करेंगे, तो इसके outline में जो हमने yellow color fill किया हुआ है, इसने उसको भी यहाँ से pick कर लिया है, इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, हम यहाँ पर fill का option है, फिल का मतलब जो हमने इसमें excel info tech में यह blue color fill किया है, यही color हम इसके उपर भी देना चाहते हैं, तो इसको हम यहाँ पर tick कर लेंगे, और इसके लावब text property पर हम यहाँ पर click करेंगे, तो text की सभी property को यहाँ पर यह pick कर लेगा, और pick करने के बाद आपको केवल यहाँ पर okay वाले button पर click कर देना है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपके mouse की cursor पर यह arrow आपको दिखाई देगा इस तरीके से, इस वाले arrow को आपको क्या करना है, आपने जो भी style यहाँ पर बनाया हुआ है, उस style पर आपको simply click कर देना है, दोस्तो जैसी आप यहाँ पर click करेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं, computer institute के ओपर भी same वही style, same वही size, same वही format यहाँ पर paste हो चुका है, इस तरीके से आप इस option का यहाँ पर इस्तमाल कर सकते हैं, इसके लावा आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको next option यहाँ पर मिलता है, paste in view का, दोसको अब यह paste और paste in view, इन दोनों में क्या difference है, मैं आपको दोनों ही difference समझा देता हूँ, जैसे माल लीजे, हम यहाँ से Excel InfoDeck को select करते हैं, और यहाँ से जाकर के हम इसे copy कर लेते हैं, copy करने के बाद हम वापस से जाकर के, यहाँ पर paste वाले option पर click करते हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, copy करने के बाद जो paste हुआ है, वो same इसी object के ऊपर ही हमारा object पेस्ट हो चुका है, अगर हम इसको यहाँ से उठा करके लेकर जाते हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमारे object की यहाँ पर copy हो चुकी है अब मैं आपको paste in view का option समझाना चाहूँगा यह भी काम paste का ही करता है मगर थोड़ा सा इसमें difference है कैसे हैं हम वापस से इसी option को select करते हैं तो हमने copy already किया हुआ है तो हमें बार-बार copy करने की ज़रत नहीं है हम सीधे edit वाले option पर जाएंगे और यहाँ पर आपको option मिल जाता है paste in view का इस वाले option पर जैसे हम यहाँ पर click करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसने इसको उठा करके इस जगा पर paste किया इसका मतलब यह है कि आपका जो object है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं paste होने के बाद कि आपका object किस तरीके से paste हुआ है यानि उस वाले option में यह फर्क था कि जब हम इसे copy करके paste करते हैं तो हमें यह पता ही नहीं चलता कि हमारा copy paste हुआ है या नहीं है कि paste करने के बाद यह आपको view दिखाएगा कि आपका जो document है या जो भी text है वो यहाँ पर paste हो चुका है तो इस तरीके से आप इस option का यहाँ पर इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम चले जाते हैं से edit menu पर और यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हमारा जो paste special का option है वो यहाँ से hide है अब यह hide इसलिए है क्योंकि जब तक हम किसी भी text की या किसी भी matter की copy नहीं करते हैं तब तक यह paste का option highlight नहीं होता यानि सबसे पहले आपको ctrl c का इस्तमाल करना होगा उसके बाद ही यह paste के सभी option यहाँ पर open होते हैं तो हम चले जाते हैं ms word पर और ms word पर आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर काफी सारे paragraph लिखे हुए हैं जिसमें से हम यह बीच वाले paragraph को यहाँ से copy करने वाले हैं जिसमें हमने थोड़ी सी formatting कर रखी है इसको हम Ctrl-C की मदद से यहाँ पर copy कर रहे हैं copy करने के बाद हम आज आते हैं वापस से अपने corridor के ओपर और अब हम चले जाते हैं edit menu पर edit menu पर आते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं पांच option दिखाई दे रहे हैं सबसे पहले हम बात करते हैं first option की यहाँ पर आप देख सकते हैं Microsoft Word document आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है दोस्तो इस वाले option को हम select करते हुए यहाँ पर जैसी OK वाले button पर click करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं Word document का जो भी matter हमने यहाँ पर copy किया था वो हमें यहाँ पर as it is दिखाई दे रहा है अब इसके अंदर अगर हम यहाँ पर editing करने की कोशिश करते हैं हम यहाँ से text tool लेते हैं और यहाँ पर click करके अगर हम कुछ edit करने की कोशिश करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं उसके अंदर हम editing नहीं कर पाएंगे अगर हम इस paragraph के ओपर double click करते हैं तो double click करते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं MS Word की एक नई file हमारे सामने open हो जाएगी और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इस paragraph आपको यहाँ पर दिखाई देगा जिसके अंदर आप यहाँ पर कुछ भी editing करना चाहें तो आप यहाँ पर कर सकते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो पहले वाली file थी जहां से हमने इस matter को copy किया था वो file हमारी original यहाँ पर है और यहाँ पर उसने हमें एक duplicate copy open करके दी है जिसके अंदर हमें यहाँ पर कोई भी editing यहाँ पर करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं और वो editing यहाँ पर update हो चुकी है तो इस तरीके से आप अपने इस paragraph को यहाँ पर edit कर सकते हैं तो यह तो था हमारा first option अब इसके बाद हम बात करते हैं अपने अगले option की तो इसको उठा करके हम फिलाल यहाँ पर side में रख देते हैं और इसके बाद हम वापस से जाते हैं अपने edit वाले option पर और यहाँ पर आप देख सकते हैं paste special का आपको option फिर से दिखाई देगा तो अगर आपने एक बार copy कर रखा है तो आप जितनी बार चाहें उतनी बार paste का इस्तमाल कर सकते हैं या फिर आप paste special का इस्तमाल कर सकते हैं तो यहाँ पर हम वापस से इसी option पर click करते हैं अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा second option है वो है picture meta life का इस वाले option को हम यहाँ पर select करते हुए जैसी okay वाले button पर click करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा paragraph यहाँ पर same as it is import हो गया है बट यह टुकडो में import हुआ यानि कि जब भी हम किसी paragraph पर यहाँ पर double click करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसको टुकडो में divide कर देगा और उसके बाद इसके अंदर आप editing आसानी से कर सकते हैं आपको यहाँ पर जा करके double click करना है और उसके बाद आप आसानी से इसमें editing कर सकते हैं यानि कहने का सीधा मतलब यह है यह आपका एक picture format की तरीके से आपको दिखाई देगा बट इसके अंदर आप editing कर सकते हैं यह कई पार्ट में आपके इस paragraph को यहाँ पर divide कर देता है तो इस तरीके से आप इस वाले option का भी यहाँ पर इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों हम इस वाले option को भी यहाँ से उठाकर के side में रख लेते हैं और उसके बाद हम बढ़ते हैं अगले option की तरफ हम वापस से edit option पर जाएंगे पेश्ट special पर क्लिक करेंगे और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो तीसरा option यहाँ पर मिलता है किया है जो भी हमने formatting इसमें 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 इसमाल की है क्या वो दोनों ही चीजें यहाँ पर maintain हो करके यहाँ पर paste हो दूसरा option यहाँ पर आपको मिलता है maintain formatting only इसका मतलब यह है कि यह आपके केवल formatting यानि colors को style को केवल maintain करेगा इसमें font को यह maintain नहीं करेगा और तीसरा option आप यहाँ पर देख सकते हैं discard font and formatting यानि दोनों ही चीजों को यहाँ पर maintain नहीं करेगा directly text format में आपके paragraph को यहाँ पर paste कर देगा तो इन तीनों में से आप अपने इसाब से जो भी option का इस्तमाल करना चाहें वो कर सकते हैं पहले मैं आपको यहाँ पर discard वाले option को करके दिखाना चाहूंगा इस option को select करते हुए जैसे यहाँ पर ok वाले button पर click करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं उसने discard format यानि जितनी भी formatting इसके इंदर हमने की थी वो सभी formatting को इसने remove कर दिया और इसका जो by default font style था aerial वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो इस तरीके से आप इस वाले option का यहाँ पर इस्तमाल कर सकते हैं इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो next option था वो यहाँ पर था maintain formatting only का इसको अगर select करते हुए हम यहाँ पर okay वाले बटन पर click करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं उसने font का style यहाँ पर aerial ही लिया हुआ है क्योंकि aerial इसका by default font style है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने उसकी formatting को यहाँ पर आसानी से maintain करके रखा हुआ है और इसके बाद अगर भात करते हैं तो इस वाले option का अगर हम यहाँ पर इस पर इस्तमाल करने वाले हैं यहाँ पर जाते हैं Rich text format को select करते हुए ऊके करेंगे यहाँ पर maintain font and formatting को select करते हुए ok करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं उसने font और formatting दोनों को यहां पर maintain करके as it is यहां पर paste कर दिया है और अगर अब आप इसके अंदर editing करना चाहते हैं तो आप इसके उपर जैसी double click करेंगे यहां पर आप आसानी से इसके अंदर editing कर सकते हैं तो दोस्तो यह तीनों option आपको समझ में आ गए होंगे मैं इसको भी उठा करके यहां से side में रख लेता हूँ और उसके बाद हम बात करने वाले हैं अपने अगले option की तरफ यहां पर आप देख सकते हैं आपको जो fourth option यहां पर मिलता है वो मिलता है text का तो दोस्तो text वाले option को select करते हुए जैसे में यहां पर okay वाले button पर click करेंगे तो आप यहां पर देख सकते है text का मतलब इसने उस paragraph में से keyword text को pick किया है बाकि ना तो इसने आपकी formatting को यहां पर उठाया है और नहीं आपके font के style को यहां पर उठाया हुआ है तो इस तरीके से आप इस वाले option का इस्तवाल कर सकते हैं और जब भी आप इसमें कोई editing करना चाहते हैं तो simply आपको double click करना है और आप आसानी से इसके इंदर editing कर सकते हैं इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने अगले option की तरफ इसको भी उठा के हम side में रख लेते हैं और फिर हम वापस से paste special के last option की और बढ़ते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर जो next option मिलता है picture enhance meta life का यह वाला option और picture meta life यह दोनों ही लगबग option same काम करते हैं इसको select करते हुए जैसे में आप ओकी वाले button पर click करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसने भी इसको यहाँ पर टुकडों में divide कर दिया है double click करके आप paragraph को यहाँ से अलग-अलग कर सकते हैं और उसके बाद अगर आप इसमें editing करना चाहें तो आप असानी से इसके इंदर editing भी कर सकते हैं तो दोस्तों यह पाचो option आपको समझ में आ गए होंगे इसको अगर आप यहाँ पर एक साथ pick करते हैं तो यह बिल्कुल picture की तरीके से ही काम करता है आप इसको असानी से उठा करके एक बार में कहीं पर भी move करा सकते हैं इसके बाद हमारा एक option और यहाँ पर है हमें वापस से इसी option पर जाते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर हम यहाँ पर word document को select करते हैं तो यहाँ पर हमें एक option मिलता है display as icon का इस वाले option को select करते हुए जैसे हम यहाँ पर okay वाले button पर click करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने कोई भी paragraph यहाँ पर insert नहीं हुआ है बलकि document का एक icon हमारे सामने यहाँ पर insert हो चुका है दोस्तों जिस भी software से आप अपने document को यहाँ पर ला रहे हैं उस document का icon आपको यहाँ पर दिखाई देगा और जब भी आपको उस document में editing करनी होगी तो आपको किवल इस वाले icon पर double tap करना होगा double tap करते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं उसने अलग से आपको paragraph MS Word में open करके दे दिया और उसके बाद आप यहाँ पर उसके अंदर जो भी editing करना चाहें वो आसानी से इसके अंदर editing कर सकते हैं यानि कहने का मतलब सीड़ा यह है कि यह एक तरीके से link का गाम करता है इसने आपकी file को इसके साथ attach कर दिया और उसके बाद जब भी आप इसका इसका इस्तमाल करना चाहते हैं तो आपको किवल उस icon पर click करना है click करते हैं आपकी वो file open हो जाएगी आप उसे वहाँ से read कर सकते हैं तो दोस्तो इस तरीके से आप paste special के इन सभी option का यहाँ पर इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तो इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा यहाँ पर एक option मिलता है delete का जो simple option है आप किसी भी object को यहाँ से delete करना चाहते हैं तो इस option पर जैसे click करेंगे तो आप यहाँ पर delete कर सकते हैं या फिर आप अपने keyboard से भी delete key का इस्तमाल कर सकते हैं, किसी भी object को यहां से delete करने के लिए, इसके बाद आप यहां पर देख सकते हैं, आपको यहां पर एक option मिलता है, clone का, दोस्तो clone का मतलब भी duplicate ही होता है, बट इसमें फर्क है, जैसे यहां पर आप देख सकते हैं, हम इस object को वापस से ले लेते हैं, और इसी object का हमें clone बना लेते हैं, edit menu में जाने के बाद यहां पर हम देख सकते हैं, आपको हमें option मिलता है clone का, इस वाले option पर जैसे हम यहां पर click करेंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं same as it is इसी की duplicate copy यहाँ पर आ चुकी है बट यह जो नीचे वाला object था यह original है और यह वाला object हमारा आया है यह clone है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वाले object में हम जो भी changes करेंगे उपर वाले object में automatic changes अपने यहाँ होती ही चली जाएगी जैसे हमाल लीजे हम यहाँ पर type करते हैं computer यहाँ पर आप देख सकते हैं computer type हो चुका है इसके अलावा अगर इसके size को भी हम यहाँ पर increase या decrease करते हैं तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं उससी size को अपने आप लेता चला जाएगा और इसके अलावा अगर हम color बगरा भी change करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं colors भी यहाँ पर automatically change होता चला जाएगा याँ कहने का मतलब यह हुआ कि अगर आप original object में जो भी काम करेंगे वो उसके duplicate यानि clone वाले option पे भी automatic वही changes होती चली जाएगी तो इस तरीके से आप इस option का यहाँ पर इस्तमाल कर सकते हैं इसके लावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर next option मिलता है select all का दोस्तो select all option का इस्तिमाल करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक design बनाया हुआ है जिसके अंदर हमने कुछ alphabets और कुछ objects का यहाँ पर इस्तिमाल किया है इसके लावा हमने यहाँ पर कुछ outlines का भी इस्तिमाल कर रखा है यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर कुछ guidelines का भी इस्तिमाल कर रखा है इन सभी चीजों की मदद से आज मैं आपको select all के सभी option के बारे में बताने वाला हूँ तो सबसे पहले हम चले जाते हैं edit option पर और यहाँ पर आपको मिलेगा select all का एक option यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको चार option दिखाई देंगे जिसमें अगर आप यहाँ पर अप्जेक्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके पूरे document में object यहाँ पर select होगा याँ यहाँ पर आप पूरे document में से object को सीढ़े उठा करके कहीं भी move कर सकते हैं Object के अंदर आपके Texts भी आते हैं, आपके Elements भी आते हैं, Paragraph भी आते हैं, तो यानि कह सकते हैं, हम पूरा का पूरा Matter एक सा Select करने के लिए हम यहाँ पर Object वाले Option का इस्तिमाल करते हैं, हमने वापस से Ctrl-Z करके इसको वापस से Back कर दिया, इसके बाद हम बढ़ते हैं, अगले Option की तरफ, हम Edit पर फिर से जाते हैं, यहाँ पर आपको जो दूसरा Option यहाँ पर दिखाई देता है, वो दिखाई देता है, टेक्स का, दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमने बनाया हुआ है, इसके अंदर हम चाहते हैं, कि जितना भी हमारा Text है, कि वर Text यहाँ से हट जाए, बाकि Object यहाँ पर रहना चाहिए, तो उस Case में हम इस वाले Option का इस्तमाल कर सकते हैं, अगर आप एक-एक करके इस Text को यहाँ से उठाएंगे, तो यह बहुत जादा Typical हो कि आप इसे किस तरीके से कर सकते हैं, आपको Edit Option पर जाना है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको Select All के अंदर एक Option दिखाई देता है, इस वाले Option पर आपको क्लिक कर दे रहा है, बस आपको इतना करते ही, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपके पूरे Design में से जितने Text को अगर यहाँ पर हटाना चाहते हैं, तो उस Case में यह Option बहुत ही कामका है, इसके बाद हम Ctrl Z करके वापस इसे Back कर देते हैं, और फिर से हम बढ़ते हैं अगले Option की तरफ, दोस्तों यहाँ पर जो हमारा तीसरा Option यहाँ पर मिलता है, वो यहाँ पर मिलता है Guidelines का, दोस्तों यहाँ पर हम चाहते हैं कि सारी Guidelines को एक साथ सेलेक करके हटाना या डिलीट करना या जो भी आप यहाँ पर चाहते हैं, उसके लिए आप सारी Guidelines को यहाँ पर सेलेक कर सकते हैं, अगर आप गाइडलाइन को यहाँ पर सेलेक करना होगा, तो शिफ्ट के साथ आपको यहाँ पर एक एक करके अगर आप इन सभी guideline को select करते हैं तो यह बहुत ही ज़्यादा मेहनत का काम हो जाता है हम simple option यहापर इस्तमाल करेंगे edit option पर जाएंगे select all में जाएंगे और यहाँ पर आप आपको option मिलता है guidelines का इस पर आपको simply click कर देना है तो इस तरीके से आप इस option का भी यहाँ पर इस्तमाल कर सकते हैं अब हम बढ़ते हैं अपने last option की तरफ edit option पर जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते है select all के अंदर यह जो हमारा notes का option है यह अभी यहाँ पर hide है तो दोस्तो इसका इस्तमाल कैसे किया जाता है माल लीजे यहाँ पर हमने एक object को select करना है जिस भी object को हम यहाँ पर select करेंगे उसी के notes को यहाँ पर select करेगा तो notes हो दोस्तों यह जो corners होते हैं इन्हीं को notes कहा जाता है अब यहाँ पर हम इस object को select करते हुए edit option पर जाएंगे यहाँ से select all के अंदर आप यहाँ पर देख सकते हैं नोड का option था वो यहाँ से highlight हो चुका है इस वाले option पर जैसे हम यहाँ पर click करेंगे तो आप यहाँ पर देख स देख सकते हैं आपका जो rectangle था वो यहाँ से delete हो चुका है तो दोस्तों इस तरीके से आप इस option का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप यहाँ से किसी एक line को हटाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको किसी भी एक node को select करना होगा इस तरीके से node को select करने के बाद पर एक option मिलता है break curve का इस वाले option पर जैसी आप यहाँ पर click करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर यह जो line थी वह यहाँ से break हो चुकी है और जिस भी line को आप यहाँ पर हटाना चाहते हैं उस वाले dot पर जाकर जैसी double click मारेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वाले line यहाँ से हमारी delete हो चुकी है तो दोस्तो इस तरीके से आप किसी भी object की line को यहाँ से आसानी से break कर सकते हैं notes की मदद से दोस्तो coral row के अंदर आप किस तरीके से किसी भी object को find कर सकते हैं किसी भी color को find या replace कर सकते हैं किस तरीके से कर सकते हैं आये जानते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको आना है edit option पर, edit option पर आने के बाद यहाँ सबसे नीचे आपको एक option दिखाई देगा, find and replace का, जिसकी shortcut की आप यहाँ पर देख सकते है, control plus F है, आपको इस वाले option पर click कर देना है, तो इस option पर click करते ही, आपके सामने एक dialogue box यहाँ पर open हो जाएगा, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहला option आपको यहाँ पर मिलता है, find object का, अगर आप किसी object को find करना चाते हैं, तो आपको इस वाले option को यहाँ पर select करना है, इसके अलावा अगर आप यहाँ पर किसी object को replace करना चाते हैं, तो इसके लिए आपको इस वाले option को select करना होगा, और इसके अलावा अगर आप यहाँ पर किसी text को find या replace करना चाते हैं, तो इस case में आपको third option को यहाँ पर select करना होगा, तो ये तीनों ही option आज कीす फीडियो में हम आपको पताने वाले हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर find वाले option को select करते हैं जिसके अंदर आपको यहाँ पर काफी सारी options मिलते हैं जिसमेंसे आप यहाँ पर अपने हिसाब से जिस भी चीज़ को find करना चाहते हैं उसको select कर सकते हैं, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको हैस्वरप्रिंट a slash around लाइं अगर आप और uhprint outline को यहाँ WOW UP playing करना चाते नहीं तो इसको आप यहाँ पर select कर सकते हैं, इसके अलावा pentone feels को आप यहाँ पर find कर सकते हैं आउट्लाइन्स को find कर सकते हैं तो काफ़े सारे options आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, हम यहाँ पर इसे रखने वाले है custom पर क्यों हम अपने हिसाब से इसको find करना चाहते हैं, इसलिए हम custom को select करते हुए यहाँ पर आगे बढ़ेंगे, इस वाले option पर आपको click कर देना है, दोस्तो इस option पर click करते हैं, आपके सामने यहाँ पर काफ़े सारे option आपको दिखाई दे जाएंगे, जिसमें object type से related, आपको rectangle मिलता है, ellipse मिलता है, जिस भी चीज़ को आप यहाँ पर find करना चाहते हैं, उस पर आपको tick कर देना है, या two colors को, vector को आप यहाँ पर find कर सकते हैं, outlines को find कर सकते हैं, special effect को find कर सकते हैं, वो सारी चीज़े आपको यहाँ पर मिल जाती है, तो हम यहाँ पर rectangle को find करने वाले हैं, तो इस वाले option को select करते हुए, हम यहाँ पर okay वाले button पर click करेंगे, दोस्तो okay बटन पर click करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, नीचे की तरफ हमें यहाँ पर option मिल जाता है, find all का, अगर आप यहाँ पर देखेंगे, आपको एक-एक करके find को find कर सकते हैं, अगर यहाँ पर find all पर अगर आप click करेंगे, तो आपको एक साथ यहाँ पर जितनी भी यहाँ रेक्टेंगल्स होंगे, वह यहाँ पर select हो जाएंगे, यानि find हो जाएंगे, तो हम इस वाले option पर यहाँ पर click करेंगे, इस पर click करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमारे सभी rectangles यहां पर एक साथ यहां पर find हो चुके हैं तो इस तरीके से आप इस option का यहां पर इस्तमाल कर सकते हैं इसके लावा आगर आप चाहें तो name wise भी इसे यहां पर इस्तमाल कर सकते हैं यानि name wise भी किसी भी rectangle या किसी भी shape को जो भी आपने नाम दिया हुआ है उसके इसाब से भी आप इसे find कर सकते हैं तो सबसे पहले हम किसी object को यहाँ पर नाम दे देते हैं उसके बाद मैं इस option का आपको यहाँ पर इस्तमाल बताने वाला हूँ जैसे मालजी हमने यहाँ से इस वाले shape को select किया और shape को select करने के बाद यहाँ से हम आ जाते हैं windows option पर दोस्तो windows option पर आने के बाद यहाँ पर आपको एक option दिख जाता है docker's का docker's के अंदर आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहां पर एक option मिलता है objects का, आपको इस वाले option पर click कर देना है, तो इस option पर click करते ही, आप यहां पर देख सकते हैं, आपको object के नाम से यहां पर सारी layers आपको यहां पर दिखाई दे जाएंगी, जिस भी object का नाम आप यहां पर रखना चाहते हैं, उस object पर आकर के आपको keyword double click करना है, तो इसको double click करते हैं, आप यहां पर देख सकते हैं, वो हमारा rename आजाएगा और इसको हम कोई भी नाम दे सकते हैं, तो इसे cut करके हम नाम देते हैं, shape one, shape one नाम देते ही, हम इसे यहां से बाहर click करेंगे, तो यहां पर आप देख सकते हैं, इस object का हम ने shape one नाम दे दिया है, उसके बाद हम इसे यहां से cancel कर देते हैं, इसी तरीके से आप अपने सभी object को यहां पर अलग-अलग नाम दे सकते हैं, अब हम यहां पर जाते हैं, इसके बाद हम बात करते हैं, अपने अगले option की यहां पर हम जाएंगे वापस से, और यहां पर आप देख सकते हैं, आपको जो next option यहां पर दिखाई देता है, वो है replace object का, तो इस वाले option पर हम यहां पर click करेंगे, दोस्तो इस option पर click करते हैं, आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर color का option है, आप यहां से color को find कर सकते हैं, उसे replace कर सकते हैं, इसी तरीके से आप color model को भी यहां पर find या replace कर सकते हैं, outline properties को भी find कर सकते हैं, और text property को भी यहां से आसानी से find कर सकते हैं, तो इसमें से मैं आपको color वाला option बताने वाला हूँ, जैसे माल लीजे हमने color वाले option को select किया, और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर find color में, एक option आपको दिखाए देगा, जहाँ पर आप अपने color को find करेंगे, जैसे माल लीजे हम यहाँ पर जो भी color को find करना चाहते हैं, उस वाले color पर यहाँ पर click करेंगे, और यहाँ पर आपको अपना color select करना होगा, दोस्तों यहाँ पर अगर आप color सही से नहीं select करते, तो यह उसे exact find नहीं कर पाएगा, तो इसके लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर एक option मिलता है, eye dropper tool का, इस वाले option पर आप यहाँ पर click करेंगे, इस option पर click करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपके सामने यहाँ पर eye dropper tool open हो जाएगा, और जिस भी color को आप यहाँ पर find करना चाहते हैं, केवल उस color पर आपको जाआ करके यहाँ पर click कर देना है, दोस्तो इस color पर हमने यहाँ पर click कर दिया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, वो color automatic यहाँ पर find हो चुका है, इसके बाद आपको यहां से बाहर क्लिक कर देना है, यहां पर आप देख सकते हैं, आपका वो color show हो जाएगा, तो दोस्तो इसके बाद आपको यहां से नीचे की तरफ scroll करके आ जाना है, और यहां पर आप देख सकते हैं, आपको option मिलता है find all का, जैसे आप find all पर click करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसने उस सभी color को select कर लिया जो अभी हमने यहाँ पर find किया था इसके लाओ आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक और option दिखाई देता है place का अगर आप चाहते हैं कि इस color को यहाँ से replace करके इसकी जगा दूसरा कोई color आप fill करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसका इसका इस्तिमाल कर सकते हैं आपको यहाँ पर click करना होगा क्लिक करते हैं आप यहाँ पर जो भी color यहाँ पर यूज करना चाहते हैं या जो भी color आप इसके इंदर फेल करना चाहते हैं उस color को आपको यहाँ पर select कर लेना है और उसके बाद अगर आप चाहें तो यहाँ पर आई-ड्रॉपर टूल की मदद से भी कोई color यहाँ पर pick कर सक तो इसके बाद हम यहाँ पर नीचे की तरफ आ जाएंगे और यहाँ पर आपको एक option दिखाई दिता है replace का अगर आप यहाँ पर replace करेंगे तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको पहला object यहाँ पर दिखाई देगा और replace करते ही यह color यहाँ से replace कर दिया आपको यहाँ पर एक option मिलता है find and replace text का तो इस पर जैसे आप यहाँ पर click करेंगे तो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर भी दो option दिखाई देते हैं जिसमें find और replace आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो हम सबसे पहले यहाँ पर find वाले dialog box पर जाएगे और यहाँ पर कोई भी text type कर देते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर excel info ॥क कई यह पर copy paste किया हुआ है तो हम यहाँ पर type कर देते हैं यह पर प्रेजिए option पर click करेंगे तो थे सकते हैं आपको एक ठरकी option यहाँ पर दिखा हुआ है कि कहा-कहा पर आपका Excel यहां पर लिखा हुआ है इसके बाद आप यहां पर देख सकते हैं आपको यहां पर replace का option दिखाई देता है जो अभी present में highlight नहीं है तो दोस्तों इसको highlight करने के लिए आपको यहां पर ऊपर की तरफ replace वाले option पर click करना होगा इस पर जैसे आप यहां पर click करेंगे तो आप देख सकते हैं आपको यहां पर replace का option highlight हो जाएगा और इस Excel की जगापे अगर आप यहां पर कुछ और लिखना चाते हैं तो वो आप यहां पर लिख सकते हैं जैसे हमें आप यहां पर type कर देते हैं इनफो लिखने के बाद आप यहां पर देख सकते हैं आपको यहां पर replace और replace all का वही option दिखाई देता है अगर आप replace पर click करेंगे तो यह एक करके replace करेगा और replace all पर click करेंगे तो एक साथ सभी Excel को हटा करके इसकी जगापर info लिख देगा यहां पर replace all का इस्तिमाल करते हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं हमारे सभी टैक्सेस में से यहां पर Excel हट चुका है और सभी जगापर यहां पर info आ चुका है तो दोस्तो इस तरीके से आप find और replace option का यहां पर इस्तिमाल कर सकते हैं यहां पर देख सकते हैं, हमने यहां पर एक आई-कार्ड लिया हुआ है, और इस एक आई-कार्ड को हम यहां पर एक इक पोजिशन में पेज के ऊपर सेट करने वाले हैं, यहां पर आप देख सकते हैं, हमने यहां पर जो अपने पेपर का साइज लिया हुआ है, वो लिया हु को आपको यहाँ पर select कर लेना है, इस option पर जैसे आप यहाँ पर click करेंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपके सामने, यहाँ पर आपको एक option दिखाई देता है, step and repeat का, जिसमें आप सबसे पहले देखेंगे, आपको horizontal setting आपको दिखाई देगी, जिस पर आपको click करना है, तो इस पर click करते ही, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर तीसरो option दिखाई देगा, spacing between object का, इसको आपको यहाँ पर select कर लेना है, इसको select करने के बाद, यहाँ पर आपने distance को set कर सकते हैं, कि आपको अपने icon के बीच में, कितना distance यहाँ पर रखना है, तो हमने यहाँ पर 0.2 का distance यहाँ पर रखा हुआ है, इसी distance को रखते हुए, हम यहाँ पर आगे बढ़ने वाले हैं, इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको जो direction का distance है, वो आपको यहाँ पर right side में दिखाई दे रहा है, तो हम by default इसको right side में ही रखेंगे, क्योंकि हम इसकी copy right side में करने वाले हैं, इतनी setting करने के बाद आपको यहाँ से आ जाना है vertical settings पर, spacing between object का, इस पर आपको click करना है, और यहाँ पर आपको लेना है no offset, इसको select कर लेना है, इसके बाद आप यहाँ से अपने i-card की कितनी copies करना चाहते हैं, उतनी number of copies आप यहाँ पर डाल दीजिए, तो माली जहां हम यहाँ पर five copies चाहते हैं, तो हम यहाँ पर five डाल दिया, उसके बाद यहाँ से apply वाले option पर click कर देंगे, दोस्तो जैसे में यहाँ पर apply option पर click करेंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमारे यहाँ पर i-card same equal position में यहाँ पर paste हो चुका है, इसके बाद हम अपने object को यहाँ पर एक साथ सभी object को select करेंगे, यानि सारे i-card को यहाँ पर एक साथ select करेंगे, select करने के बाद आपको horizontal वाले settings पर बापस से आना है, और उसे यहाँ पर कर देना है no offset, दोस्तो नो offset करने के बाद आप यहाँ से आपको vertical वाले option पर आना है, और यहाँ से आपको spacing between object select कर लेना है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका distance जो दिखाए ते रहा है 0.85 इचिस का यहाँ पर आपको दिखाए दे रहा है, तो हम इसे इतना ही रखते हुए आगे बढ़ने वाले हैं, नीचे की तरफ आपको कितनी number of copies चाहिए, वो आपको यहाँ पर select कर लेनी है, तो यहाँ पर number of copies हम चाहर चाहते हैं, तो चाहर सेलेक करते हुए हम यहाँ पर आगे बढ़ेंगे, direction आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर down की तरफ है, क्योंकि हम इसकी जो आई-card की copy है, वो यहाँ से नीचे की तरफ करने वाले हैं, क्योंकि हमारा जो page है, वो नीचे की तरफ आपको दिखाए तेरह blank है, हम यहाँ पर इसकी copy करने वाले हैं, तो इसलिए हम इसकी position down रखेंगे, और उसके बाद यहाँ से apply वाले option पर आपको simply click कर देना है, तो जैसी आप यहाँ पर apply वाले option पर click करेंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक page पर आपके यहाँ पर i-card से यहाँ पर automatic set हो चुके हैं, इसकी बाद आपको यहाँ पर control A करके, पूरे object को select करके, control G कर देना है, यानि group कर देना है, group करने के बाद इसे हम यहाँ से हटा लेते हैं, और इसकी बाद आपको अपने keyboard से प्रेस करना है P, तो इसकी बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपका जो object होगा, वो बिल्कुल page के center में set हो जाएगा, मैं आपको एक बाद फिर से दिखा देता हूँ, जैसे हम अपने keyboard से P type करेंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, object हमारा बिल्कुल center point में page के align में set हो चुका है, इसकी बाद आप यहाँ पर F4 करके इसको focus कर सकते हैं, और देख सकते हैं, आपका i card यहाँ पर proper तरीके से page के ओपर set हो चुका है, तो दोस्तो इस तरीके से आप कोरोड रो के step and repeat option का इस्तेमाल कर सकते हैं,